हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का नालंदा इंस्टीट्यूट फॉर एक्सीलेंस में। आज के इस सेशन में हम कवर करेंगे सिक्सटी सिक्स BPSC mains के लिए करेंटअफेयर्स का टॉपिक, जो कि gs paper 1 के अंतर्गत आता है। आज का हमारा टॉपिक है भारत की हिंद-प्रशांत नीति। बीते कुछ समय में हिंद-प्रशांत क्षेत्र काफ़ी ही न्यूज में रहा है और इसके पूछे जाने की संभावना बढ़ चुकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम, भारत की हिंद-प्रशांत नीति क्या है। अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें तो उसे हम इस तरीके से दे सकते हैं। वर्तमान के भू राजनीतिक विश्व में हिंद-प्रशांत क्षेत्र का तेजी से महत्व बढ़ता जा रहा है। भारत के आसियान मित्रों का इससे संबंध है और इसने क्वाड साझेदारी को आगे बढ़ाने का रास्ता तय किया है। हमारे विदेश मंत्रालय ने इस क्षेत्र के महत्व को देखते हुए अलग से इंडो पैसिफिक विभाग की स्थापना की है। ओशनिया विभाग भी इसी भूक्षेत्र को आधारित कर बनाया गया है। यहाँ तक आप दो तीन पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं। एक तो आसियान क्षेत्र, आसियान मित्रों का जो इससे संबंध है, दूसरा क्वाड साझेदारी, तीसरा इंडो पैसिफिक विभाग और चौथा ओशनिया विभाग। अगर हम भारत की हिंद-प्रशांत क्षेत्र की जो डिफिनीशन जो भारत के द्वारा दिया गया है उसकी बात करें तो भारत के लिए हिंद-प्रशांत वह विशाल समुद्री क्षेत्र है जो उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट, उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट से लेकर अफ्रीका के पूर्वी तटों तक फैला हुआ है। भारत की इस परिभाषा को अधिकांश देशों ने स्वीकार किया है। अब हम इसे मैप के थ्रू विजुअलाइज करने की कोशिश करेंगे। मैप देने के पीछे पर्पस ये है ताकि आपको वो क्षेत्र मालूम हो जो कि भारत के द्वारा जिसे डिफाइन किया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं ये जो एरिया सर्कल किया गया है ये पूरा का पूरा क्षेत्र इंडो पैसिफिक रीजन कहलाता है। एक दूसरा मैप भी मैं दे दिया हूँ ताकि आपको कंटिनेंट, कंटिनेंट वाइज आपको पता चल सके। जिस भारत के द्वारा जो डिफाइन किया गया है उसे हम ये एरिया को विजुअलाइज कर सकते हैं। ये अफ्रीका है, अफ्रीका के पूर्वी तटों से लेकर उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तटों का तक का जो एरिया है जिसको इंडो पैसिफिक रीजन के तहत डिफाइन किया गया है। अब हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदु को कवर करेंगे जो कि आपके मेंस राइटिंग में हेल्प करेगा। भारत की हिंद-प्रशांत नीति को प्रधानमंत्री ने 2018 में सिंगापुर के एक भाषण में सागर सिद्धांत अर्थात एस ए जी आर थ्योरी के रूप में स्वीकार किया था। प्रधानमंत्री ने इसे security and growth for all in the region, security and growth for all in the region के संदर्भ में प्रस्तुत किया था। यह आकांक्षा इस क्षेत्र में end to end supply chain हासिल करने पर निर्भर करती है। इस विचार में किसी एक देश पर निर्भरता न होकर सभी लाभार्थियों के लिए समृद्धि सुनिश्चित करना है। भारत के लिए हिंद-प्रशांत का विचार ऐसा है जिसमें नियमों का पालन, नेविगेशन की स्वतंत्रता, खुले संपर्क और सभी देशों के क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता के लिए सम्मान हो।
भारत ने अपने इस सिद्धांत पर विषयगत और भौगोलिक पहल के माध्यम से काम भी किया है। इस क्षेत्र में सुरक्षा प्रदाता बनकर सुरक्षा और नेविगेशन की स्वतंत्रता को मजबूत करने की मांग की है। उपकरण, प्रशिक्षण और अभ्यास में पूरे क्षेत्र के देशों के साथ भागीदारी करते हुए मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए हैं। मानवीय सहायता और आपदा राहत के क्षेत्र में भारत ने न केवल मजबूत क्षमताओं का निर्माण किया है, बल्कि खुद को एक विश्वसनीय मित्र के रूप में भी स्थापित किया है। 2019 में भारत और यूके द्वारा coalition for disaster resilient infrastructure गठबंधन किया गया था। कोविड 19 के शुरुआत में भी भारत ने रैपिड रिस्पांस मेडिकल टीम्स, खाद्यान्न, कोविड सामग्री आदि के माध्यम से इस क्षेत्र के देशों को बहुत सहयोग किया है। हिंद प्रशांत के भूगोल को संभवतः अर्धवृत्त के रूप में वर्णित किया जा सकता है। सबसे नज़दीकी अर्धवृत्त में हमारे निकटतम पड़ोसी देश हैं। ये सभी दक्षिण एशियाई देश हैं, जिन्होंने भारत के साथ हिंद महासागर के जल के अलावा सभ्यता और सांस्कृतिक विरासत की भी साझेदारी की है। बाहरी वृत्त पश्चिमी और दक्षिणी एशिया में खाड़ी देशों और आसियान देशों को समाहित करता है। एक अर्थ में यह भी हमारे प्राचीन समुद्री संबंधों की फिर से स्थापना है। इसमें ऊर्जा और निवेश प्रवाह, श्रम और कौशल, व्यापार और व्यवसाय आदि भी जुड़ गए हैं। आगे बढ़ते हुए भारत ने उन देशों के साथ साझेदारी की है जिनके अवसर, सरोकार और हित हमारे साथ हैं। इसमें पश्चिमी हिंद महासागर के द्वीप समूह तथा अफ्रीका के पूर्वी तटीय देश हैं। क्वाड भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, भारत, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया और भारत, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया जैसे त्रिकोण और चतुर्भुज बने हुए हैं। इन सब सहयोग संबंध के बीच आसियान देशों की साझेदारी केंद्रीय भूमिका रखती है। आसियान एक ऐसे मंच के रूप में उभरा है जहां विभिन्न हित आपस में मिलकर मिल बैठकर बातचीत कर सकते हैं और मतभेदों को तर्कसंगत बना सकते हैं। अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो उसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। यह तथ्य है कि इक्कीसवीं सदी की राजनीतिक और सुरक्षा चिंताओं, प्रतिस्पर्धा, विकास, प्रौद्योगिकी और नवाचार का केंद्र हिंद प्रशांत क्षेत्र ही होने वाला है। यही कारण है कि जर्मनी जैसे देश ने, जिनके आर्थिक हित इस क्षेत्र से जुड़े हैं, क्षेत्र के लिए अभी से रणनीति तैयार कर रखी है। फ्रांस और नीदरलैंड ने भी इसी रास्ते पर है। भारत की नीतियां भी कुछ इसी प्रकार की है। सो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें।